नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं Grand Jyotis Secret 2022 सनिदेव किन को बनाएंगे राजा और किन को रंग हर कोई जानना चाहता है हलांकि सनिदेव नियाई के देव है नियाई का ही फल देंगे लेकिन आई ये जानते हैं क्या होने वाला है खास तो 29 अप्रेल 2022 सनिदेव अभी तक मकर रासी में है इसके बाद वो कुम रासी में आएंगे और कुम रासी भी सनिदेव का अपना घर है तो जब भी सनिदेव रासी परिवर्तन करते हैं तो पांच रासियों पर साड़े साती ढहिया शुरू होती है यानि चलते रहती है हमें साही और जो सनिदेव हैं वो धिमी गती से चलते हैं पूरे ढ़ाई साल लगाते हैं एक घर से दूसरे घर में जाने में रासी परिवर्तन करने में और इस समय चुकि बरतमान समय में धनू, मकर और कुम रासी पर साड़े साती चल रही है लेकिन 29 अप्रेल 2022 के बाद धनू वाले आजाद हो जाएंगे साड़े साती से और मीन वालों पर साड़े साती सुरू हो जाएगी और अभी मिथून रासी तुला रासी पर धहिया चल रही है लेकिन 29 अप्रेल 2022 से ये दोनों धहिया से मुक्त होंगे और करक रासी और ब्रि सने देव आपके दसम भाव और 11 भाव के स्वामी है और आपके अभी दसम भाव यानि कि करियर के भाव प्रसिद्धी के भाव पिता के भाव में अब यहां पर क्या होगा कि सुरुवात में आप पूरी तरह से 2022 की सुरुवात में अपने करियर को लेकर फोकस्ट रहेंगे अ और आप और ज्यादा प्रयास कर सकते हैं तो जरूर कीजिएगा क्योंकि यह समय ऐसा है जिसका इतना ज्यादा फ़ल उठा पाएंगे फाइदा उठा पाएंगे उतना ही आपके हक में आएगा लेकिन आपके कारेस थल पर जो आपके सिनियर है बेवज़ा आपको थोड़ा प सब बाले है उनके लिए यह आपके नवे भव और दसं भव के स्वामी है और शुरुवाथ में सनिदेव आपके नोवे भव में यानी सिख्छा के बहव अध्यात के भव भागे के बहु में हे लेकिन इन इस अप्रेल वह आपके दसंभाव में चले जाएंगे तो आप जो हलांकि इसमें धहर किया वसकता होगे क्योंकि बहुत सारे कारियों में प्रगती में आपको थोरी बाधाएं सामना, बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। हलांकि सस्नमक महापुरुस राजियोग बना कर चलेंगे लेकिन फिर भी थोड़ा संभल के। अभी चल रहा है आपके उपर ढ़या और यह ढ़या आपका 29 अपरेल 2022 तक जा रही है। तो यहां पर क्या होगा देखिए आपको बस यह समझना है कि आप अलगाओ की स्थिति को दूर करने का प्रयास करें चाहे है को कैसी भी अलगाओ हो धन के मामलों में आपका थोड़ा खर्चा तो बढ़ाएगा लेकिन धन के मामलों में एक और है दूसरे भाव में जाने यहां पर जो द्रिश्टी होगी धन का प्रतिदित करता है तो धीरे धीरे ही सही पर धन आता रहेगा हाँ थोड़ा से अपन को कि आपके सब्तम और अस्टम भाव में गोचर कर रहे हैं सुरवात में सब्तम भाव में हैं वैसे भी रिस्तों में दूरिया लाएं लेकिन अस्टम भाव में जब जाएंगे जब आपके ऊपर धाया चलेगी तब आपको बहुत समल कर आगे बढ़ना होगा धाई साल और आपको अपनी पुरानी स्वास्त की समस्याओं पर भी ध्यान देना है तो सिंग दासी वालों जो सनिदेव हैं आपके छटे और साथवे भाव के स्वामी हैं अभी आपके रोक चोटरीन कर जे सत्रू के भाव चटे भाव में बैटे हैं और इसके बाद 29 अपरेल से वह आप बस थोड़ा से यह समझ लें कि थोड़ा तनाव है यहां पर लेकिन आपको थोड़ा से बेवाही जीवन पर ध्यान रखना होगा जीमेदारियां बढ़ेंगी परिता प्रिक्षा बगरें में आपको सभलता तो प्राप करेंगे लेकिन आपको यहां पर हाड वक करना पंचम में विराजमान है आपके पंचम चठेवा के स्वामी है अब 29 अप्रेल से आपके चठेवा में जाएंगे तो क्या होगा अगर आप उत्साह जनक प्रगति यानि आप जो भी करेंगे उसमें आपको कुछ नो कुछ अच्छा ही मिलेगा बस एक रननीती बनाकर आगे अच्छा नहीं दिखता रोग चोट रिन करजे सत्रू के भाव में जाएंगे तो थोड़ा सा समयल के रहना है तुलारासी चनिदेव आपके चौथे भाव और पंचम भाव के स्वामी है अभी वरतमान में चौथे भाव में हैं आपके उपर चल रही है धया 29 अपरेल 2022 से आपके पंचम भाव में प्रवेज करेंगे यानि सिख्छा रोमान्स रशनात्मक्ता का भाव अब यहां पर क्या होगा भवन संपत्ती प्रपर्टी की प्राप्त होनी की संभावना बढ़ेगी खुद का मकान बेगैरा हो सकता इस समय आप बस अपने मां के स्वास्त का थो हैं तो थोड़ा सा खर्चों पर कंट्रोल रखें हाना कि विद्यारतियों के लिए ज्यादा अच्छा वक्त है पढ़ाई पर और ज्यादा मेहनत करें तो बेहतर परिनाम प्राप्त होंगे थोड़ी बहुत स्वास्त से जुड़ी समस्या रहेगी इसका आपको ख्याल रख है लेकिन 29 अप्रैल से वह आपके चतुर्थ भाह में जाएंगे और आपके उपर सनेदेप की ढहिया सुरू हो जाएगी तो चौथे भाह में जब रहेंगे तब आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि इसमें जब ढहिया सुरू होगी तो आपको मेहनत जारना करन होगा अपने स्वAS का ध्यान डखना होगा मां के स्वAS में किस्टें उनका ध्यान डखना होगा तो थोड़ा से हाँ पर आपको ध्यान से चलना होगा हला कि पदवपरतिष्टा बढ़ेगा लेकिन फिर धीरे जीजें ठीक होंगी इसलिए आप जितना जादा समझल के रह आपकी साड़े साती समाफ्त हो जाएगी और पूरी तरह से आजाद होगे तो यहां पर यहां पर देखे जब साड़े साथ से बचिएगा और किसी पर भरोसा करने से धोखा भी खाने के योग बनेंगे तो जटिलताओं से बचने के लिए अपने स्वास्त का भी बहतर खयाल बनाये रखें मकर रासी अभी आपके लगन में बैठें हैं और 29 अप्रेल 2022 को आपके द्रीती भाव में धन्वाव में जाए देखिए अभी जो पहले भाव में है और किसी भी प्रकार का किसी को कर्ज देने से बचें अभी ये समय क्योंकि बेबज़क खर्चे भी बढ़ा हुआ है तो नकात्मक होने से भी बचें मांसिक तनाव है थोरा सा इन से बाहार निकलिए क्योंकि थोरा सा गडबर दीख रह है चाड़े साती इसलिए नियोमों का पालन करें मेहनत करें और किसी के भरोसे ना रखें बुरी संगती से दूर रहें बुरे आदतों से दूरी बनाए वरना बुरे फस जाईएगा कुमरासी आपके बार्वें और लगन के स्वामी है अभी बरतमान में आपके बार्वें में चल रहे हैं और 29 अप्रेल 2022 को आपके लगन में आएंगे अभी आपकी साड़े साथी का पहला चरण है और 29 अप्रेल 2022 को आपके साड़े साथी चाती पर चलना सुरू होगा तो आपके लिए बस यह समझ लें कि जो विद्यारती हैं विदेश जाना चाहते हैं पढ़ाय अपर ध्यान दे और स्वास की द्रिश्टी से बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि इसमें हार्ड वर्क है और आप अपने उपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं मिंडासी आपके ग्यार्वे और बार्वे भाव के सुनिदेव स्वामी है और कुंडली का ग्यार्वा बहुत अच्छा होगा जो लोग नौकरी करते हैं जॉप करते हैं विदेशी कंपनी बेगरें उनके लिए बढ़ियां होगा क्योंकि यहां पर विदेश से लाब होगा विद्यार्थी वक्त वक्त है पर एक बाद याद रखिए कि बैभाई जीवन का रिस्तों का बहुत ख्याल र